Everyone, welcome to beat the street. आज हम बात करने वाले हैं CROMPTON ग्रेव्स के बारे में। इस वीडियो में CROMPTON ग्रेव्स का करेंगे पूरा FUNDAMENTAL ANALYSIS, जानेंगे उसके कंपनी के बारे में, उनकी मार्केट लीडरशिप के बारे में, और साथ ही में हम आपको ये भी बताएंगे फाइनेंशियल्स कैसे, वैल्यूएशंस कैसे, पीयर कंपैरिजन के ग्राफ कैसा है, और यहाँ पे आपको क्या करना चाहिए, आउटलुक क्या है, और कुछ एक्सपेंशन वगैरह प्लान है क्या, मैनेजमेंट क्या बोल रहा है, सारी चीज़ें इस वीडियो के अंदर जानेंगे। और यहाँ पे आपको बताएंगे कि इसमें आपको क्या करना चाहिए, बाय करें, सेल करें, होल्ड करें, और या फिर इसको यहाँ पे long term short term target क्या हो सकते हैं। और अभी तक अगर आप हमारे Telegram चैनल पे नहीं जुड़े हुए हैं तो आप प्लीज़ जुड़ जाइए। ये नॉर्मल Telegram चैनल नहीं है, ये एक ऑटोमेटेड स्टॉक मार्केट फीड है जहाँ पे बड़े-बड़े सभी न्यूज़ सोर्सेज से, भले वो CNBC हो, चाहे ET Now हो या रेड बॉक्स हो, सभी से यहाँ पे ऑटोमेटेड बेसिस पे सभी बाजार की सारी खबरें आ जाती है। यहाँ पे कॉन कॉल की हाईलाइट्स आ जाती है। फिर अगर आप देखोगे तो यहाँ पे, अ, ब्रोकरेज रिपोर्ट्स आ जाती है, MOSL की अभी जैसे ब्रोकरेज रिपोर्ट है। फिर अगर हमारे को कोई ट्रेडिंग पिक अच्छा लगता है तो हम लोग वो भी यहाँ पे अपडेट करते हैं, जैसे रिलायंस में अभी ब्रेकआउट है, उसका हम लोग ने टेक्निकल चार्ट वगैरह सारी चीज़ें डाल देते हैं। आपको कुछ नहीं करना है, आपको सर्च करना है BEAT THE STREET, और नहीं तो आप लिंक इन डिस्क्रिप्शन के थ्रू जा सकते हो। और ये ऐसा YouTube पे, सॉरी Telegram पे ये ऐसा कोई पहली बार कर रहा है जो यहाँ पे इस तरह की चीज़ें अगर आप देखोगे तो ये पहली बार आपको देखने को मिलेगी। चलो CROMPTON ग्रेव्स की अगर हम बात करें तो उसके जो रिजल्ट्स रहे थे Q4 के, वो काफ़ी अच्छे रहे थे। अगर मैं उसकी बात करूँ Q4 results की, तो अपन पहले Q4 results पे ब-, जानेंगे। सबसे पहले इन्वेस्टर प्रेजेंटेशन की ओर चलते हैं और यहाँ पे जानते हैं क्या-क्या कंपनी ने क्या-क्या कैसा परफॉर्म किया है। चलिए बिजनेस अपडेट की अगर हम बात करें, यहाँ पे जो बैंक ने बताया, सॉरी, CROMPTON ने बताया, देखो एक तो ओवरऑल इकोनॉमिक इंडिकेटर्स बहुत ही स्ट्रांग थे, जीएसटी कलेक्शन हो, मार्केट लिक्विडिटी हो। Q4 के अंदर इकोनॉमी फुल बूम पे थी। अगर आप देखोगे तो ब-, अगर हम लोग ने Instagram पे भी डाला था, SBI का जो बिजनेस इंडेक्स है वो पिछले दो साल में इतना कभी नहीं गया जितना अभी Q4 के अंदर गया था। तो अपना जो, अ, Q4 के अंदर जो अपना सीन था ना इंडिया का, बहुत जोरदार था। फिर वहीं पे अगर आप बात करोगे सेल्स वगैरह की, अगर बात करें सेल्स डिस्ट्रीब्यूशन डीलर्स वगैरह, वो यहाँ पे प्री कोविड लेवल्स पे आ गए थे। यहाँ पे उनको ग्रोथ देखने को मिली थी जोग्राफिकल भी और प्राइस के अंदर भी। और उसी के अलावा जो कुछ, अ, रीजन्स थी जैसे कि वेस्ट और ईस्ट, जो नेचुरल कैलेमिटी और प्रोलॉन्ग लॉकडाउन के कारण यहाँ पे हिट हो गई थी, अ, H1 में, मतलब हाफ ईयर में, वो प-, अगर आप देखोगे तो उसने Q3 के अंदर एक स्ट्रॉन्ग रिकवरी दिखाई थी और वही ग्रोथ मोमेंटम यहाँ पे Q4 में मेंटेन रहा है। उसके अलावा रूरल इकोनॉमी के अंदर यहाँ पे बहुत ही अच्छा यहाँ पे परफॉर्मेंस रहा है कंपनी का, और यहाँ पे कंपनी ने बहुत ज़्यादा एक्सपेंड भी किया रूरल के अंदर भी। और लेकिन एक और यहाँ पे जो प्रॉब्लम थी वो कॉमोडिटी की थी। कॉमोडिटी अगर आप देखोगे तो ओवरऑल इन्फ्लेशन बढ़ा है, जिसके कारण हो सकता है थोड़ा बहुत मार्जिन पे प्रेशर आए। और यहाँ पे कंपनी ने फिर भी बताया कि हम लोग को हम लोग ने बहुत सारे स्टेप्स लिए हैं उसको क-, कम करने के लिए। यहाँ पे एक बात बताना चाहूँगा, अभी अगर आप जो देखोगे सेकंड वेव जो इंडिया में आई है वो रूरल इकोनॉमी को ज़्यादा अफेक्ट कर रही है रेदर देन अर्बन इकोनॉमी। अभी छोटे-छोटे गाँव में बहुत ज़्यादा केस आ रहे हैं, तो अगर जो कंपनी यहाँ पे अगर आप देखोगे CROMPTON का भी काफ़ी बिजनेस अगर आप देखोगे तो रूरल के थ्रू होता है, तो वो यहाँ पे बहुत ज़्यादा अफेक्ट होगी।
तो ये एक इंपॉर्टेंट बात है जो मेरे को यहाँ पे ध्यान देनी चाहिए अपने को क्वार्टर वन के आउटलुक के लिए और या फिर एफ I twenty one के आउटलुक। बट यहाँ पे जो अभी आउटलुक दिया गया है आने वाले क्वार्टर वन का वो थोड़ा ख़राब है। अगर आप देखोगे तो कंपनी ने क्या बोला है कि यहाँ पे एक तो है ना जो इन्फेक्शन काउंट है उनके एम्प्लॉयज़ के अंदर वो ज़्यादा है पिछली वेव से। अगर आप देखोगे ऐसा सेम है यहाँ पर अगर आप देखोगे ना तो कोटक महिंद्रा बैंक में भी हुआ था, उन लोग ने भी बोला था कि हमारे पिछले साल जितने लोग नहीं मरे ना उस बार अभी एक दो महीने के अंदर मर गए कोविड नाइन्टीन के कारण। वहीं पर अगर आप देखोगे बहुत सारी रीजन्स यहाँ पे लॉकडाउन में चली गई थी अप्रैल में और उसी के कारण यहाँ पे अप्रैल के महीने के अंदर डिमांड कम हो गई। फिर वहीं पे यहाँ पे अगर आप देखोगे कंपनी एक्सपेक्ट कर रही है क्यू टू के अंदर नॉर्मल सी होगी, मतलब क्यू वन के रिजल्ट्स तो खराब रहेंगे ही रहेंगे और क्यू वन में थोड़ा बिजनेस इंपैक्ट भी होगा। वहीं पे कंपनी ने बोला है कि उनकी फैक्ट्रीज और डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क भी अगर आप देखोगे तो क्यू वन के अंदर बहुत ही लिमिटेड यहाँ पे रिसोर्स पे चल रहे थे, ठीक है, तो वो सारी चीज़ें थी। अब अगर आप देखोगे इलेक्ट्रिकल कंज्यूमर डिपार्टमेंट जो है इनका डिस्ट्रीब्यू जो है इलेक्ट्रिकल कंज्यूमर डिवीजन जो है, जो कि इनका 75% रेवेन्यू अगर आप देखोगे वो फॉर्म करता है। इसके अंदर पंप आते हैं, लाइट पंप और वो सारे जो आते हैं फैंस वगैरह आते हैं वो सारी चीज़ें, और लाइटनिंग वाला जो डिवीजन है इसके अंदर बेसिकली जो अपनी एलईडी लाइट्स वगैरह आती है, ठीक है, तो और फैंस और पंप ये वाला बिजनेस आता है। अगर आप देखोगे फैंस के अंदर इनकी बहुत ही मार्केट लीडरशिप है, ये शायद आई थिंक नंबर वन पे है CROMPTON का अगर आप देखोगे तो, तो अगर आप देखोगे 59% ग्रोथ देखने को मिली है। और वहीं पे अगर आप देखोगे जनवरी फरवरी के अंदर भी यहाँ पे जो ग्रोथ थी वो काफ़ी अच्छी थी, ठीक है, और ये प्रीमियम फैंस के साथ हुई है। वहीं पे अगर आप देखोगे अप्लायंस बिजनेस भी यहाँ पे कंटिन्यू यहाँ पे अच्छी खासी ग्रोथ दिखाई है। अगर आप देखोगे तो 74% की यहाँ पे ग्रोथ देखने को मिली है। और वहीं पे जैन फैब के अंदर अगर आप देखते हो ग्रोथ तो वो 44% की है। पंप बिजनेस के अंदर अगर आप ग्रोथ देखते हो तो वो यहाँ पे 61% की ग्रोथ है और ओवरऑल यहाँ पे डोमेस्टिक पंप के साथ यहाँ पे ग्रोथ है, ठीक है। और वहीं पे अगर आप देखोगे तो ये जो B to C lighting division L E D वाला डिवीजन है उसके अंदर 23% की ग्रोथ देखने को मिली है। और वहीं पे अगर आप देखोगे lighting B to B division जो है वो यहाँ पे ओवरऑल यहाँ पे चैलेंज फेस कर रहा है बिकॉज यहाँ पे इंस्टीट्यूशन से यहाँ पे कोई डिमांड नहीं है, ठीक है। तो वो बी टू बी में यहाँ पे बिजनेस में प्रॉब्लम है, बी टू सी का ओवरऑल ठीक है। अच्छा, मार्जिन यहाँ पे अगर आप देखोगे तो सीक्वेंशियली 1.2% से मार्जिन कम हुए हैं, बट यहाँ पे एबिटा मार्जिन अगर आप देखोगे तो यहाँ पे मेंटेन रहे हैं। अभी ये इसके पीछे ओवरऑल अगर आप देखोगे तो कंपनी की ओवरऑल कॉस्ट ऑप्टिमाइजेशन पॉलिसी है, इतना यहाँ पे इन्फ्लेशन बढ़ने के बाद भी कंपनी का मार्जिन पे कोई इंपैक्ट नहीं है। और वहीं पे यहाँ पे अगर आप देखोगे लाइटनिंग के अंदर जो एबिटा मार्जिन है वो यहाँ पे 3.8% से बढ़े हैं सीक्वेंशियली, मतलब क्यू ऑन क्यू बेसिस पे। वहीं पे मार्केट शेयर और गेन्स की बात करें, अगर आप देखोगे इनका फैन के अंदर जो मार्केट शेयर गेन किया इन लोग ने 1% का किया है, और ई कॉम और यहाँ पे एम ओ आर चैनल जो होता है उसके अंदर 86% यहाँ पे इनका ग्रोथ देखने को मिली है अगर आप देखोगे लास्ट ईयर से कंपेयर करें। और रूरल चैनल के अंदर इनकी जो ग्रोथ है वो 117% की है, मतलब कंपनी ने इस बार बहुत ज़्यादा ग्रोथ करी है। अगर आप देखोगे तो अपने इस, इस क्वार्टर के अंदर यहाँ पे रूरल के अंदर बहुत ज़्यादा एक्सपेंशन किया है। वहीं पे कैश कन्वर्जन इनका इफेक्टिव रहा है और डिविडेंड यहाँ पे जो कंपनी ने दिया है वो 2.5 रुपीज़ का डिविडेंड दिया है। तो ये तो यहाँ पे क्यू फोर के हालात। अगर आप देखोगे Margin as a percentage of sales अगर अपन बात करते हैं तो यहाँ पे थर्टी परसेंट मार्जिन रहे जो कि मैंने आपको बताया तो ओवरऑल मार्जिन पिछली बार से अगर आप देखोगे तो कम रहेंगे और वही हुआ है। अगर आप देखोगे क्यू फोर से यहाँ पे जो क्यू थ्री से अगर कंपेयर करते हो तो मार्जिन थोड़े इंपैक्ट हुए हैं। अगर बट एबिटा मार्जिन जैसे कंपनी ने बोला मटेरियल मार्जिन के अलावा यहाँ पे जो अगर आप एबिटा मार्जिन देखते हो तो यहाँ पे एबिटा मार्जिन मेंटेन रहे, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। एबिटा मार्जिन यहाँ पे अगर मेंटेन रहता है तो कंपनी की परफॉर्मेंस बहुत अच्छी है। इबिट मार्जिन के अंदर भी यहाँ पे कंपनी ने ग्रोथ दिखाई है। ओवरऑल यहाँ पे जो इबिट मार्जिन है वो बेसिकली लाइटनिंग डिवीजन के कारण चल रहे हैं। फाइनेंस कॉस्ट यहाँ पे अगर आप देखते हो तो ओवरऑल यहाँ पे कंपनी की बड़ी है। नेट प्रॉफिट मार्जिन की बात करें तो उसके अंदर बहुत ज़्यादा अच्छी खासी ग्रोथ है। ओवरऑल यहाँ पे जो कंपनी के रिजल्ट्स है वो अच्छे हैं। अब मार्जिन के अलावा अगर आप देखोगे तो सेल्स की अगर आप बात करो तो 48 परसेंट की यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे राइज है अगर आप देखोगे सेल्स के अंदर, और वहीं पे पिछले क्वार्टर से भी एक अच्छी खासी ग्रोथ देखने को मिली है। वहीं पर अगर अपन देखें जो प्रॉफिट के अंदर जो ग्रोथ है वो 144 परसेंट की ग्रोथ है वाई ओ वाई बेसिस पे, और पिछले साल से भी अगर आप कंपेयर करो या पिछले क्वार्टर से भी तो अच्छी खासी ग्रोथ है। वहीं पे अगर अपन देखेंगे कंपनी ने यहाँ पे कुछ आर एन डी कैपेबिलिटी वगैरह बढ़ाई थी, अगर आप देखोगे तो वो सारा इंपैक्ट यहाँ पे देखने को मिल रहा है। और वहीं पे अगर आप देखोगे एडवर्टाइजिंग प्रमोशन की एक्टिविटीज़ को स्टेप अप किया है और यहाँ पे अदर एक्सपेंसेस भी यहाँ पे बढ़ गए हैं। अच्छा, अब ये क्यों बढ़ गए एकदम से? देखो शुरू के जो छः महीने थे ना उस टाइम तो कोई एडवर्टाइजिंग प्रमोशन किया नहीं कंपनी ने। अब यहाँ पे क्या हो रहा है कि एकदम से इकोनॉमी उठ रही है, तो यहाँ पे जो जो कंपनियां ऐड करेगी ना, ये क्या है कंज्यूमर बिजनेस है, जो जो कंपनियां यहाँ पे ऐड करेगी वो वो खरीदता जाएगा। अगर आपको फैन का ऐड नहीं आएगा तो आप उस कंपनी के यहाँ पे ब्रांड को वैल्यू नहीं दोगे, और उस कंपनी के ब्रांड को वैल्यू नहीं दोगे तो जब आपको वहाँ पे शॉप्स में वो ब्रांड अगर आप देखते हो, मान लो CROMPTON का ऐड नहीं देखते हो और CROMPTON अगर आपको दिख भी गया तो आप बोलोगे नहीं नहीं ये तो अच्छा ब्रांड नहीं है, आजकल तो चल ही नहीं रहा है, भले ही वो कंपनी परफॉर्म कर रही होगी, बट अगर एडवर्टाइजमेंट नहीं किया तो यहाँ पे कुछ नहीं होता। तो ये वाले जो बिजनेस है ना इसके अंदर एडवर्टाइजमेंट बहुत बड़ा गेम प्ले करता है, ठीक है। जैसे उषा के कितने एड्स आते हैं, लॉयड एसी के कितने एड्स आते हैं, वो सारी चीज़ें, ठीक है। वहीं पे अगर आप देखोगे ब्लू स्टार वगैरह के अभी एड्स चल रहे हैं क्योंकि उनका सीजन था, ठीक है, तो वो सारी चीज़ें। वहीं पर अगर आप देखोगे कमोडिटी यहाँ पे जो ओवरऑल यहाँ पे जो हेडविंड्स पोस्ट करी है, एडिशनल इंटरेस्ट यहाँ पे इसलिए बढ़ा है बिकॉज ऑफ यहाँ पे अगर आप देखोगे तो कंपनी ने एनसीडीज रेस किए थे, उसके कारण इंटरेस्ट कॉस्ट बढ़ गई है। और वहीं पे अगर आप देखोगे कंपनी ने यहाँ पे थोड़ा बहुत जो इनका कैश बैलेंस था वो इन्वेस्टमेंट किया था, उसके कारण ओवरऑल इनके इन्वेस्टमेंट इनकम बढ़ी है। और वहीं पे अगर आप देखोगे आईटी का जो ओवरऑल यहाँ पे एक इनकम टैक्स के चेंजेस के कारण आईटी जो नेट प्रॉफिट आफ्टर टैक्स में चेंजेस आए हैं। अच्छा, यहाँ पे अगर आप देखोगे इलेक्ट्रिकल कंज्यूमर डिवीजन जो है, जो इनका मेन बिजनेस है, अगर आप देखोगे उसके अंदर यहाँ पे अच्छी खासी ग्रोथ है 61% की, और लाइटनिंग प्रोडक्ट के अंदर यहाँ पे 15% की ग्रोथ है। ओवरऑल यहाँ पे काफ़ी अच्छी ग्रोथ कंपनी ने पोस्ट ऑन करी है। सेगमेंट इबिटा की बात करो तो यहाँ पे इबिट मार्जिन आप देख सकते हो, तो बेसिकली यहाँ पे ये इबिटा मार्जिन है जो कि ईसीडी वाला जो डिवीजन है वो इनका बहुत ज़्यादा अच्छा है, बट यहाँ पे उसी में सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम है। अगर आप देखोगे तो क्यू ऑन क्यू या फिर वाई ऑन वाई बेसिस पे इस वाली डिवीजन ने थोड़ा खराब परफॉर्म किया है, बट यहाँ पे अगर आप देखोगे तो लाइटनिंग डिवीजन जो इनका एक नया और कंपैरेटिवली छोटा डिवीजन है उसने काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया है पिछले अगर आप साल से कंपेयर करते हो तो। तो ये सारी चीज़ें ओवरऑल यहाँ पे कंपनी ने बताया। कैश फ्लोज की बात बात करें तो यहाँ पे कंपनी ने यहाँ पे कैश फ्लोज को इंप्रूव किया है। यहाँ पे नेट कैश फ्लो अगर आप देखते हो तो कंपनी का काफ़ी अच्छा रहा है।
एनसीडी रेस करने के कारण यहाँ पे फाइनेंसिंग एक्टिविटीज़ से भी अच्छा खासा कैश फ्लो जनरेट हुआ है। कंपनी ने कुछ इन्वेस्टमेंट किया है जो कि 179 करोड़ रुपीस का इन्वेस्टमेंट है। बेसिकली अगर आप देखते हो तो तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ये सारी चीज़ें हो रही है। मतलब कंपनी ने बहुत ज़्यादा यहाँ पे अपना है ना इन्वेस्टमेंट वगैरह किया है, इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज़ वगैरह बहुत ज़्यादा करी है। फिर वहीं पे अगर आप देखोगे ये कैश बैंक बैलेंस है जो आप यहाँ पे देख सकते हो, नेट इंक्रीज जो इस बार हो रहा है वो यहाँ पे अगर आप देखते हो तो यहाँ पे करीबन यहाँ पे फाइव फिफ्टी फाइव करोड़ का यहाँ पे नेट कैश बैलेंस का इंक्रीज है, जो पिछली बार यहाँ पे अगर आप देखोगे एफ वाई ट्वेंटी में वो ओवरऑल यहाँ पे थोड़ा हो गया था। अच्छा, यहाँ पे अगर आप देखोगे कंपनी नेट कैश है या नेट डेप्ट है, तो यहाँ पे अगर आप देखोगे कंपनी नेट कैश है, ठीक है, मतलब कंपनी का जो यहाँ पे कैश बैलेंस है वो ज़्यादा है, अगर आप देखते हो तो सात सौ सत्तर करोड़ है, और वहीं पर अगर आप देखोगे जो इनके पास डेप्ट है वो कम है, बट यहाँ पे भी डेप्ट अगर आप देखोगे मार्च ट्वेंटी से बढ़ी है और दिसंबर ट्वेंटी से भी लगभग यहाँ पे सेम ही रही है। अच्छा, इसके बढ़ने का कारण क्या है, बेसिकली एनसीडीज जो इशू किए थे कंपनी ने वो है। अच्छा, ये ग्रोइंग कंपनी है, इनको ओवरऑल यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करना रहता पड़ता है, तो यहाँ पे अपने को डेप्ट इतना जज नहीं करना है, अपने को ये देखना है कि कंपनी ओवरऑल नेट डेप्ट है या नेट कैश है। तो यहाँ पे कंपनी नेट कैश है, मतलब एक तरीके से कंपनी के पास आप समझ गए कि यहाँ पे डेप्ट कम है और कैश बैलेंस ज़्यादा है। की रेशोज की कुछ बात करते हैं तो अगर आप मार्जिन वगैरह के रेशोज देखोगे ना तो क्यू ऑन क्यू बेसिस पे प्रॉब्लम रही है, but Y O Y basis पे मार्जिन बढ़ के दिखाएं। आर ओ सी और आर ओ ई के अंदर अगर आप देखते हो तो आर ओ सी के अंदर अच्छी खासी ग्रोथ है और आर ओ ई के अंदर ग्रोथ थोड़ी नेगेटिव है। इसके पीछे बेसिकली जो डेप्ट बढ़ने के कारण ये रीजन है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें थी क्यू फोर के बारे में। अब अगर आप देखोगे क्यू वन पे, तो क्यू वन में अगर आप देखते हो तो ओवरऑल जो परफॉर्मेंस रही है उसकी भी बात करते हैं। जैसे कि बहुत सारी चीज़ें हमने ऑलरेडी यहाँ पे क्यू वन के अंदर तो डिस्कस कर चुके हैं और यहाँ पे क्यू फोर की भी ये चीज़ें डिस्कस हो चुकी है। तो ओवरऑल अपन ने यहाँ पे अभी डिस्कस किया है। अभी एक बार अपन देख लेते हैं जो एफ आई पूरे साल के जो फिगर्स है उसके अंदर यहाँ पे क्या-क्या चीज़ें कुछ अगर अपने को डिस्कस करनी है तो क्वार्टरली अपडेट यहाँ पे ऑलरेडी हो चुका है। अच्छा, पूरे साल से अगर किसी को कंपेयर करना है तो यहाँ पे एक बहुत ही फ्लैट ग्रोथ देखने को मिली है। इसके पीछे मेजर रीजन था यहाँ पे लॉकडाउन का, जो कि अपना तीन चार महीने जो बिजनेस कम हुआ था उसके पीछे यहाँ पे रीजन्स थे। वहीं पर नेट प्रॉफिट की अगर आप बात करोगे तो यहाँ पे 495 करोड़ से बढ़ के 605 करोड़ का प्रॉफिट हुआ है। ओपीएम के अंदर मैंने जैसे कि बताया आपको अच्छी खासी ग्रोथ देखने को मिली है। और वहीं पे जो नेट प्रॉफिट मार्जिन रहा है अगर आप देखोगे तो 16% का रहा है। ओवरऑल यहाँ पे नेटवर्थ जो अगर आप देखते हो तो प्राइस टू बुक रेशो के हिसाब से 13.1 आता है। वहीं पे पी रेशो जो बैठ रहा है वो 41 का बैठ रहा है। आर ओ सी पता नहीं यहाँ पे क्यों गलत आ रहा है, I don't know, ज़रूरी नहीं है। ये क्या हो सकता है ना, कंपनी हर साइट का थोड़ा अलग मेथड होता है, तो अपन तो यहाँ पे कंपनी के ही उस पर डिपेंड वो करेंगे। बाकी अगर आप देखोगे इन्वेंट्री डेज और डेटर डेज की बात करें तो वो यहाँ पे ओवरऑल कम हुए, तो वो बेसिकली कंपनी के उसके कारण है। अच्छा, यहाँ पे एक और चीज़ क्या हो रही है, लगातार यहाँ पे अगर आप देखोगे तो प्रमोटर्स यहाँ पे स्टेक बेच रहे हैं। प्रमोटर्स इसमें कौन कौन है, इसमें बेसिकली दो कंपनीज है, जैसे कि अगर मैं उनके नाम बताऊंगा ये तो उनकी कुछ इन्वेस्टमेंट कंपनीज है, बट यहाँ पे प्रमोटर्स के मैं आपको नाम बताता हूँ। वहीं पर अगर आप देखोगे साथ साथ में यहाँ पे एफ I I की बहुत ज़्यादा एकदम से स्टेक बढ़ा है, और अगर आप देखोगे तो एफ I I यहाँ पे लगातार बाइंग कर रहे हैं, ठीक है। वो यहाँ पे एक बहुत ही यहाँ पे हाई एफ I I buyings देखने को मिल रही है। और वहीं पे साथ में अगर आप देखोगे डी I I भी बाइंग बहुत स्ट्रांग है। तो अपन यहाँ पे पहले एफ I I के नाम देखते हैं। अगर आप देखोगे तो यहाँ पे Aditya Birla Sun Life mutual fund है, फिर यहाँ पे अगर आप देखोगे तो एच डी एफ सी का स्टेक है, उसके अलावा यहाँ पे फ्रैंकलिन, मोतीलाल ओसवाल, तो बहुत बड़ी बड़ी म्यूचुअल फंड कंपनीज है। अगर अपन देखें एफ I I के अंदर बात करें तो एफ I I में अमानसा होल्डिंग्स है जो कि बहुत बड़ी कंपनी है, 3.35% उनका स्टेक है। और बाकी अगर आप यहाँ पे देखते हो तो अमुंडी है और जो कि S B I mutual fund की यहाँ पे एक सब्सिडरी मतलब बेसिकली पार्टनर कंपनी है। गोल्डमैन सैक्स का जो स्टेक था वो अब नहीं बचा है, नोमुरा का अभी नया स्टेक खरीदा है। तो ये सारी चीज़ें जो कि मैं हर बार बोलता हूँ कि किसी भी बड़े आदमी को यहाँ पे अपने को ट्रेडिंग पैटर्न को फॉलो नहीं करना है, नहीं करना है, नहीं करना है। अब वो अगर खरीदते हैं तो एक अच्छी बात है, जैसे F I I D I buying हो रही है तो अच्छी बात है, ठीक है। थोड़ी बहुत हिस्ट्री अगर आपको जाननी है तो मैं बता देता हूँ। पहले ये अवंता ग्रुप था जो कि एक है ना बिजनेस वो थोड़ा ठप हो गया था। उनके जो प्रमोटर्स थे, आ, मैं नाम भूल गया उनका, बट अवंता ग्रुप में बहुत सारे इश्यूज आए थे जो कि सीजी पावर के कारण था। तो वो बिजनेस यहाँ पे डीमर्ज हुआ और एडवांट और टीमस्क ने यहाँ पे अभी स्टेक खरीदा है और वो लगातार अपना स्टेक बेचते आ रहे हैं। और अभी अगर लेटेस्ट में नवंबर 20 में स्टेक बेचा था S B I mutual fund, L I C और या सॉरी HDFC life और नॉर्जेस बैंक ने फिडेलिटी वगैरह सोसाइटी जनरल ने खरीदा था। तो लगातार अगर आप देखोगे तो उन्होंने अपना स्टेक कम किया है पिछले दो सालों के अंदर 34% से यहाँ पे सीधा अभी 17% पे आ गए। तो वो सारी चीज़ें एक यहाँ पे थोड़ी बहुत लगती है मेरे को जहाँ पे ध्यान देना चाहिए। बाकी अगर आप इसको कंपेयर करते हो बाकी सभी उसमें से, तो यहाँ पे जो बाकी अगर आप देखोगे तो सभी ज़्यादा इससे हाई पी पे ट्रेड कर रहे हैं। अगर हम बजाज इलेक्ट्रिकल्स या फिर हैवेल्स की भी बात करें, देखिए अगर बजाज इलेक्ट्रिकल्स की अगर हम बात करते हैं तो वो भी यहाँ पे ज़्यादा पे ट्रेड होने वाला स्टॉक है। अगर आप देखोगे बजाज इलेक्ट्रिकल्स का पी सिक्सटी सिक्स का है और हैवेल्स का अगर हम देखें तो हैवेल्स की भी बात कर लेते हैं। हैवेल्स पर हम लोग ने वीडियो ही बनाया था, आप चाहें तो आई बटन दबा के देख सकते हैं, उसका भी पी सिक्सटी वन है। तो ओवरऑल यहाँ पे ये जो कंपनी है बेसिकली ये यहाँ पे एक कंपैरेटिवली एक अच्छी यहाँ पे वैल्यूएशंस पे ट्रेड होता हुआ दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो ये थी थोड़ी बहुत पीयर की बात है। और ओवरऑल जो मेरे को लग रहा है ना मार्जिन्स वगैरह जो इनका आर ओ सी और आर ओ ई है वो यहाँ पे काफ़ी अच्छा है। तो ये सारी चीज़ें मेरे को जो लगी वो मैंने आपको बताई है। ओवरऑल ये स्टॉक में अभी अपन देखते हैं कि यहाँ पे टेक्निकल्स क्या शो हो रहे हैं और उसके हिसाब से अपन यहाँ पे आपको बताएंगे कि इसमें आपको क्या करना चाहिए। तो यहाँ अगर आप रेजिस्टेंस की बात करते हो तो 412, 440 और 497 का एक रेजिस्टेंस है और वही लगभग मेरे यहाँ पे TARGET PRICE भी रहेंगे, ठीक है। तो टेक्निकली तो यहाँ पे यही चीज़ें हो रही है। और यहाँ पे एक बार जो अगर आप देखोगे तो जो बाय संकेत है वो यहाँ पे थोड़े अभी यहाँ पे न्यूट्रल होते हुए दिखाई दिए, क्योंकि अगर आप देखोगे स्टॉक थोड़ा बहुत यहाँ पे पिछले अभी रिजल्ट के बाद से थोड़ा बहुत यहाँ पे एक अच्छे परफॉर्मेंस के बाद यहाँ पे थोड़ा बहुत यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली है। बाकी एक बार और अपन चार्ट देख लेते हैं। तो यहाँ अगर आप चार्ट देखोगे ना तो ये बेसिकली वापस वही पैटर्न फॉर्म हो रहा है जो पहले इन लोग ने हाई बनाया था, वो वहीं पे अभी जाके वापस अटका और वापस यहाँ पे नीचे आने लगा है, ठीक है। तो जो 412 का जो अपना बेसिकली वो भाव है, जो यहाँ पे रेजिस्टेंस है, वो बार बार यहाँ पे क्रॉस नहीं कर पा रहा है, ठीक है। और वहीं पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे वॉल्यूम्स भी कुछ खास नहीं बन रहे हैं और अभी वापस ये थोड़ा बहुत डाउन टर्न में चल रहा है। तो यहाँ पे जो एक बाइंग दिखती है वो एक यहाँ पे जो बेसिकली नेक्स्ट सपोर्ट लेवल के लिए दिखती है।
जो अपना सपोर्ट लेवल है वही एक यहाँ पे बाइंग जोन हो गया जो बेसिकली यहाँ पे 350 के लगभग है, ठीक है। वो एक यहाँ पे अच्छा खासा बाइंग जोन है जहाँ से ये स्टॉक थोड़ा बहुत अगर चलता है तो यहाँ पे उठेगा। और वहीं पे अगर अपन देखें तीन महीने का चार्ट, तो यहाँ पे तीन चार महीने के चार्ट में भी जो कंपनी ने परफॉर्म किया है वो भी अपन देख लेते हैं। तो लगभग ये अगर आप देखोगे ना बार बार ये यहीं पे टूट टूट के आ रहा है, तीन सौ पचास जो ये चार सौ रुपये जाता है ये इससे को पार नहीं कर पा रहा है, और जब पार किया था उसके बाद वापस ये एक फॉल देखने को मिला है। तो लगभग तीन हाई बनाने के बाद भी यहाँ पे ये कंपनी ने अभी यहाँ पे परफॉर्म नहीं किया है। तो यहाँ पे टेक्निकली स्ट्रॉन्ग अभी इतना स्ट्रॉन्ग नहीं है पर्टिकुलरली इस भाव पे, बट यहाँ पे आप देखोगे तो एक अच्छा खासा यहाँ पे बाइंग सपोर्ट दे रहा है आपको। हर बार एक है ना यहाँ पे बाइंग सपोर्ट देता है 350 के लगभग, और वापस ये एक अच्छी खासी रैली दिखाता है। तो इस तरीके का ये एक अच्छा खासा है ना पैटर्न, ट्रायंगुलर टाइप जो भी आप कहो, कोई भी पैटर्न बोलो, अपने को मेनली चार्ट का पैटर्न समझ में आना चाहिए, ठीक है ना। तो ये आप यहाँ पर एक ये एक शॉर्ट टर्म के लिए अगर किसी को करना है ना तो 350 पे एक बाय करो और चार सौ रुपये तक के एक यहाँ पे टारगेट लेके चल चल सकते हो, ठीक है। तो ये शॉर्ट टर्म की बात हो गई। और किसी को लॉन्ग टर्म के लिए भी बाय करना है तो वो यहाँ पे इसको इसी लेवल पे बाय करें, और उनके लिए जो टारगेट्स रहेंगे वो चार सौ पचास, पाँच सौ और साढ़े पाँच सौ के टारगेट रहेंगे। वो लगभग आप टाइम फ्रेम के हिसाब से देख सकते हो, तीन महीने, छः महीने और नौ महीने, एक महीने, एक साल के हिसाब से रहेगा। बाकी किसी ने अगर लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड कर रखा है तो इसको बिल्कुल होल्ड करके रखें, ये अच्छी कंपनी है। ओवरऑल अभी अगर आप देखोगे तो मैनेजमेंट भी प्रोफेशनली हो चुका है, तो सारी चीज़ें कंपनी थोड़ा बहुत एक्सपेंड भी कर रही है रूरल में, अगर आप देखोगे तो ये सारी चीज़ें हैं। बाकी यही था मेरा एनालिसिस, और अगर आपको यहाँ पे और कुछ जानना हो और किसी भी और स्टॉक के बारे में जानना हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। वीडियो कैसा लगा ये भी बताइएगा, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा हमारे चैनल को, हमें Twitter पे ज़रूर फॉलो कीजिए और यहाँ पे Telegram पे हमें फॉलो कीजिए। और किसी भी तरह के बारे में आपको कुछ भी जानना है, कोई भी स्टॉक क्वेरी है तो ये एकदम फ्री सेवा है जो हम यहाँ पे Youtube पे कोई पहली बार कर रहा है, आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं। और यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना है इन सभी चीज़ों के लिए, केवल चैनल को सब्सक्राइब करें और आपको जो भी स्टॉक समझता है। और आप यहाँ पे जैसे कि हमने जो सीजी का भी ये किया है एनालिसिस, ये किसी के बोलने पर ही किया है, हमारे एक फॉलोअर थे उन्होंने हमें बोला था करें तो हम लोग ने किया है। किसी भी तरह का और स्टॉक अगर आपको लगता है कि आपको चाहिए उसका एनालिसिस तो आप हमें बता सकते हैं कॉमेंट में, और हमें व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें जो कि आज मेरे को लगता है कुछ चीज़ें जो है ऐसी हैं जो हम लोग यहाँ पे यूनिक करते हैं Youtube पे। अगर आप देखोगे हमारे भी करीबन यहाँ पे पंद्रह एक हज़ार सब्सक्राइबर है, तो अगर आप देखोगे तो हम लोग ने 99% से भी ज़्यादा यहाँ पे सभी कमेंट्स के रिप्लाई किए हैं। तो I think जितने भी बाकी चैनल थे वहाँ पे जो रिप्लाई का रेट होता है वो बहुत कम होता है, बहुत कम लोग यहाँ पे Youtube पे रिप्लाई करते हैं। बट हम लोग यहाँ पे ट्राई करते हैं कि यहाँ पे हम लोग आपको रिप्लाई कर पाए। हम लोग केवल दो जने फिर भी यहाँ पे सब तरह की यहाँ पे क्वेरीज आपकी सॉल्व करते हैं। अगर आप देखोगे रिलायंस पीपी में हम लोग ने बहुत ज़्यादा लोगों की यहाँ पे हेल्प करी उनके पेमेंट कराने में। तो ये सारी चीज़ें प्लीज़ हमारा चैनल शेयर करो, प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो, और अगर कंटेंट पसंद आया हो तो यहाँ पे बेल आइकन ज़रूर दबाइए। चलिए अगले स्टॉक के लिए फिर मिलेंगे, आप अपना ध्यान रखिए। Thank you so much.